हेलो दोस्तों, मैं हूं Pratima जबलपुर से। ये केले के छिलके हैं दोस्तों। Dragon Fruit के प्लांट्स में मैंने खाद डाली है, जिसमें वर्मी कंपोस्ट और सब्जियों की खाद और पत्तियों की खाद और ये छिलके भी डाले हैं। और इसके जो प्लांट को मैंने कटिंग करके एक बीच में बांस लगा के, मतलब उसको गाड़ दिया है बांस को, और एक सुतली से सारी पत्तियों को बांध दिया है ताकि ये फैले ना, एक तरफ को रहे, क्योंकि इसके कांटे आते जाते गड़ते थे, तो इसलिए मैंने इसको समेट दिया है। और जो खाद डाली है उससे इसमें छोटे छोटे से बर्ड्स दिख रहे होंगे आपको पत्ती के किनारे से, बहुत ढेरों बर्ड्स आए थे। ऊपर से मैंने इसकी पत्तियों को टिप को भी काटा था ताकि उसकी जो पत्ती वो आगे ना बढ़े और उसमें फ्रूटिंग हो। इसके लिए ये देख रहे हैं आप, ये बर्ड्स देखिए बड़े हो गए हैं। करीबन पंद्रह दिन के बाद मैंने वीडियो बनाया है, ये थोड़े थोड़े से बड़े हो गए हैं और बहुत सारे बर्ड्स आए हैं। अब इसमें से देखना है कितने बचते हैं, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा, ये देखिए पांच ही मात्र बच पाए हैं। बारिश यहाँ बहुत होती जबलपुर में, तो बाकी सभी बर्ड्स जो है वो बढ़ नहीं पाए। ये पांच जो हैं ये बड़े हो गए और इसमें ही शायद फ्रूट आएगा, देखते हैं। ये देखिए अच्छे बड़े बड़े साइज़ के हो गए। ये खाद का कमाल है। <coughs> दोस्तों, यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे मेरे आने वाले वीडियो का, और लाइक शेयर भी कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, दो जो बर्ड्स थे उसमें ही ये फ्लावर आया बड़ा, और बाकी के जो थे वो बहुत ज़्यादा बारिश कई दिनों तक, तीन चार दिन तक लगातार बारिश हुई जबलपुर में, उससे वो सड़ गया और सड़ के सूख के गिर गया। ये दो ही मात्र बचे। अब इसमें ही फ्रूट लगेगा, तो देखते हैं। ये देखिए फ्रूट लग गया है इसमें। ये फ्रूट को पकने में करीबन पंद्रह से बीस दिन लग जाता है और ये आज हमारा फ्रूट पक के तैयार हो गया है। इसको मुझे आज तोड़ना है। इसको तोड़ने के लिए हल्का सा गोल घुमाना होता है फ्रूट को, अपने आप वहाँ से टूट जाता है। किसी कैंची से या चाकू से नहीं वो काट सकते। इसको तोड़ने के लिए ट्विस्ट करना होता है हल्का सा, और उससे वो टूट जाता है। ये देखिए ये मेरे हाथ में आ गया, बिल्कुल पक चुका है ये। और दूसरा वाला ये है, दूसरा वाला अभी थोड़ा सा इसकी जो पत्ती है हल्की सी हरी लग रही है मुझको। ये देखिए ये पत्तियां हरी हैं और मैं सोचती हूँ इसको एक दो दिन के बाद तोड़ूं तो ये भी अच्छे से पक जाएगा। दोस्तों मिलती हूँ इसी तरह के नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।
अगला वीडियो जल्दी ही बनाऊंगी Dragon Fruit पर ही। Happy गार्डनिंग, bye bye.